हेलो फ्रेंट्स आई इस प्रॉल्म को सॉल करते हैं क्वेशन क्या कहता है इसको कह रहा है कि इसकी सिंप्लिफाइड वैलू जो होगी इन चारों आप्शन में से कौन सी होगी यह में बताना है जैसा कि हमें पता है कि अंडरूट 900 की जो वैलू होती है वो कितने के बराबर होती है 30 के बराबर होती है उसी तरीके से अंडरूट 0.09 की वैलू जो होती है वो कितने के बराबर होती है 0.3 के बराबर होती है और अंडरूट 0.50 और 9 की जो वैलू होगी कि वो कितने के बराबर होगी? 003 के बराबर होगी. ठीक है? अब हमें क्या करना है? कि हमें 30 plus 0.3 minus 0.003 यह हमें expression यह simplify होके यह expression इसमें change होके आ जाता है. अब हमें answer बताना है कि वो कितना होगा? तो अब हम पहले तो हम इसको जोड़ेंगे और उसमें से इसको घटाएंगे. तो जो value निकल के आएगी, वो क्या आएगी? 30.297 और option number 2 सही है.